दोस्तों एफ I जो डी आई का जो डेटा होता है उसको कैसे आप ऑब्जर्व करोगे, आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। देखो, अगर एक ऑप्शन ट्रेडर हो तो एफ I जो डी आई का डेटा को ऑब्जर्व करना, एनालाइज करना आपको अत्यंत आवश्यक है सीखना, क्योंकि इसके दम पर ही कल मार्केट में क्या मूवमेंट रहेगा, या अगर आप ट्रेड अभी लाइव कर रहे हो और आपको ये पता है कि कल एफ I D I ने इतना खरीदारी किया या इतना बेचा है, उसके हिसाब से आप पता लगा सकते हो कि अभी मार्केट में क्या होने वाला है, या आप ये पता लगा सकते हो कि कल मार्केट में क्या होगा। कैसे पता लगाओगे, कैसे एनालाइज करोगे, बहुत ही आसान तरीके से आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, स्किप नहीं करिएगा, ठीक है। वीडियो देखने के बाद लाइक जरूर करिएगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट भी कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग बिना कोई टाइम को लॉस किए हुए समझते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप गूगल पर जाओगे, एफ I D I लिखकर टाइप करोगे तो आपके पास ढेर सारा वेबसाइट्स खुल जाएगा। आप किसी भी वेबसाइट पर जाके उस डेटा को ऑब्जर्व कर सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से सबसे अच्छा है स्टॉक एज, क्योंकि यहाँ पे जो डेटा होता है वो थोड़ा डिटेल्स डेटा होता है और यहाँ पे हमें समझने में बहुत आसानी होती है। तो आप स्टॉक एज के ऊपर जाके ले सकते हो और समझ सकते हो, ठीक है। तो कैसे समझोगे कि मार्केट का कल व्यू क्या है ऑपरेटर्स का, एफ I D I का? तो सिंपल है, यहाँ पे आपको डेटा मिल जाएगा, ठीक है। अब इस डेटा को ऑब्जर्व करने का जो थोड़ा सा टेक्निकल प्रोसेस है उसको आराम से और ध्यान से समझिएगा, मैं आपको बहुत आसानी से समझाने वाला हूँ। देखो, सबसे पहले एफ I cash में है, डी आई कैश है, F I index future, F I index option, F I stock future, F I stock options. पहले आप इसका मतलब समझिए, अगर आप जानते हैं तो आप कुछ स्किप कर सकते हैं, नहीं जानते तो पहले इसका मतलब समझिए कि ये सारे ट्रेड का सेगमेंट क्या है। अलग-अलग सेगमेंट में उन्होंने अलग तरह से खरीदा है, सेल किया है, क्यों और कैसे, क्या मतलब है वो समझिए ध्यान से। कैश मार्केट का मतलब आप लोगों को भी पता होगा कि डिलीवरी में आपने कोई कंपनी के शेयर्स लिया और उस कंपनी में कोई डेरिवेटिव ट्रेड नहीं होता, यानी ऑप्शंस फ्यूचर्स का ट्रेड नहीं होता है। उस कंपनी का शेयर्स उसने डिलीवरी में लिया तो उसे हम लोग कैश मार्केट में खरीदना कहेंगे, ओके। उसके बाद है डीआई कैश में, तो डीआई यानी डोमेस्टिक घरेलू फंड वाले जो हैं उन्होंने कैश मार्केट में खरीदा है, उसका डेटा है, यानी कि वही स्टॉक्स जो डिलीवरी में उन्होंने लिए दो दिन, चार दिन, दो साल, दस साल के लिए, ठीक है। डिलीवरी का यही मतलब होता है। उसके बाद है F I index future. Index future का मतलब होता है कि इंडेक्स का फ्यूचर, ठीक है। इंडेक्स क्या है? निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी, ये सारे जो इंडेक्स हैं इसके फ्यूचर्स को खरीदना और बेचना, डायरेक्ट फ्यूचर को खरीदते हैं। आप अपने डीमेट अकाउंट में जाकर चेक करिएगा या फिर लिखिएगा रिलायंस फ्यूचर्स या निफ्टी बैंक निफ्टी फ्यूचर्स आपको दिखेगा और उस पर क्लिक करिएगा, डायरेक्ट आपको बाय करने का ऑप्शन देगा, सेल करने का ऑप्शन देगा। उसमें कोई कॉल और पुट खरीदना बेचना नहीं होता है। डायरेक्ट आप वहां पर अगर आपका मूवमेंट है कि इंडेक्स बढ़ेगा तो आप वहां पर खरीदोगे, आपको लग रहा है इंडेक्स गिरेगा तो आपको वहां पर बेचना होगा, पुट नहीं खरीदना है वहां पे। उसे हम लोग इंडेक्स फ्यूचर्स की ट्रेडिंग कहते हैं।
उसके बाद देखोगे इंडेक्स ऑप्शन, ये आपका हो गया आपको इंडेक्स का ऑप्शन, जैसे कॉल और पुट, निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिर निफ्टी में कॉल और पुट खरीदना बेचना होता है, उसे हम लोग कहते हैं इंडेक्स का ऑप्शंस। देखो अब है स्टॉक का ऑप्शंस और स्टॉक का फ्यूचर्स। स्टॉक का फ्यूचर का मतलब आप किसी रिलायंस स्टॉक में आप फ्यूचर्स को खरीद लेते हो, उसमें कॉल पुट खरीदने की जरूरत नहीं, सीधा रिलायंस टाइप करो, फ्यूचर्स में जाओ, उसको खरीदो या बेचो। किसी भी स्टॉक में जो भी डेरिवेटिव में काम कर रही है, कैश मार्केट का नहीं है। रिलायंस, इन्फोसिस, ब्रिटानिया, बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिसमें आप फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर सकते हो। तो फ्यूचर्स में अगर ट्रेडिंग करना है तो आपको वहाँ पे डायरेक्ट बेचना और डायरेक्ट खरीदना है, उसमें कॉल पुट नहीं होगा। वहीं अगर स्टॉक ऑप्शंस है तो आप उसी स्टॉक्स में जिसमें आपने फ्यूचर्स को बाय किया या फ्यूचर्स को सेल किया, उसके स्टॉक, उसी स्टॉक के ऑप्शंस में आप खरीद सकते हो कॉल या पुट को, या फिर बेच सकते हो। तो वो हो गया स्टॉक्स में ऑप्शंस करना। सिंपल है। फ्यूचर्स का मतलब डायरेक्ट हम उसको फ्यूचर्स को सेल करेंगे, बाय करेंगे। ऑप्शंस का मतलब उसके ऑप्शन यानी उसके कॉल और पुट को बाय और सेल करेंगे, ठीक है। लॉट सेम साइज में रहता है, सेम लॉट रहता है, ठीक है, समझ गए। अभी देखिए इसका डेटा है, हम लोग F I index future, option future, stock future और स्टॉक ऑप्शंस के बारे में समझेंगे, कैश मार्केट के बारे में भी समझेंगे, लेकिन पहले इसको समझना बहुत जरूरी है। देखिए इंडेक्स फ्यूचर में उन्होंने 30 जून को पंद्रह सौ उनचालीस करोड़ का सेल बाई किया है, ग्रीन में है तो बाई किया है। पैंतीस सौ इकहत्तर करोड़ का उन्होंने सेल किया है, यानी कि रेड में है तो सेल किया है। आप देखोगे स्टॉक फ्यूचर्स में उन्होंने दस सौ करोड़ का बाई किया है और स्टॉक ऑप्शंस में उन्होंने दो सौ चालीस करोड़ का सेल किया है। अब इस डेटा के अनुसार आपका क्या व्यू होगा कल मार्केट में, इसको समझते हैं। इसको समझने के लिए हमें कैश मार्केट का पहले डेटा देखना होगा। तो देखेंगे कि यहाँ पे छः हज़ार तीन सौ संतानवे करोड़ का एफ आईज ने कैश में बाई किया है। अब हम उसके पीछे दिन का डेटा को देखेंगे। पीछे दिन के डेटा में देखेंगे तो कैश मार्केट में बारह हज़ार करोड़ का सेलिंग किया है। उसके एक दिन पहले और जाके देखेंगे तो दो हज़ार करोड़ का उन्होंने क्या किया है, बाई किया है। उसके पीछे देखेंगे तो चार सौ करोड़ का सेल किया है कैश मार्केट में, यानी कि प्रॉफिट बुकिंग किए होंगे किसी स्टॉक्स में, डिलीवरी वाले स्टॉक्स में। अभी देखोगे तो यहाँ भी तीन सौ चौवालीस करोड़ का क्या किया है, सेल किया है, यानी कि तीन सौ चौवालीस करोड़ का सेलिंग का मतलब है कि प्रॉफिट भी बुकिंग किए हैं। क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि उसी दिन देखोगे तो इंडेक्स ऑप्शंस में दस हज़ार करोड़ का बाइंग है, यानी कि उन्होंने इंडेक्स के ऑप्शंस में बाई किया है, तो उनको लग रहा है इंडेक्स बढ़ेगा, तो उन्होंने क्या किया है, कैश मार्केट में उन्होंने अपना प्रॉफिट बुकिंग किया है, यानी डिलीवरी वाले शेयर्स को हल्का किया है। ये तो चलता रहता है ना, मान लीजिए डिलीवरी में हज़ारों शेयर्स हैं तो किसी में प्रॉफिट बुकिंग हो गया, चलो आगे अपने लेवल पे बेच के निकल जाओ, तो इससे घबराना नहीं है। लेकिन आपको यहाँ पे बल्क में मिल रहा होगा ज़्यादातर बाइंग, ठीक है। तो इससे हमें ये लग रहा है कि एफआई जो है कैश मार्केट में बाई कर रहा है, इसका मतलब है कि आने वाला वन वीक से लेके टू वीक या दस दिन पंद्रह दिन में मार्केट काफ़ी अच्छा ऊपर जाएगा, बुलिश रहेगा।
ये पहला पॉइंट हमें ये समझ में आता है कि आने वाला दो चार पाँच दिन दस दिन मार्केट अच्छा रहेगा, हरे निशान में रहेगा, ऊपर की तरफ भागेगा, तभी तो ये खरीद रहे हैं कैश मार्केट में, ठीक है। उसके बाद ये हमें पहला नजरिया मिला। उसके बाद देखेंगे इंडेक्स फ्यूचर में उन्होंने 1500 करोड़ का बाई किया है और इंडेक्स ऑप्शन में इन्होंने 3500 करोड़ का सेल किया है। तो देखो अब क्या है कि मार्केट अपने हायर लेवल पे है और इनको कैश मार्केट में खरीदने का मतलब है कि मार्केट बुलिश है कहीं ना कहीं, तभी इन्होंने कैश मार्केट में खरीदा है। तो अब हमारा भी मार्केट में बुलिश व्यू ही रहेगा, पॉजिटिव व्यू ही रहेगा। अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन होगा तो ये क्या करेंगे, जो ऑपरेटर्स ने यहाँ से बाई करके मार्केट को ऊपर ले जाएंगे, हंड्रेड परसेंट ले जाएंगे। आप गौर कर लेना किसी भी दिन अगर इन्होंने अच्छा खासा बाई किया है और मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया तो वहाँ से ही बाई करके ऊपर ले जाएंगे। और यहाँ पे देखोगे कि उन्होंने अच्छा खासा सेलिंग किया है और मार्केट अगर नीचे गैप डाउन ओपन हुआ है तो मार्केट और भी नीचे जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे और भी सेलिंग करके नीचे ले जाएंगे और डीप में क्या करेंगे, अपने प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे और वहाँ से फिर बाई करके ऊपर ले जाएंगे मार्केट को, ठीक है, ओके। अभी देखो कैसे इस डेटा के अनुसार कल क्या मूवमेंट रहेगा। तो सब समझिए कि ये पंद्रह सौ करोड़ का इंडेक्स फ्यूचर है, इन्होंने बाई किया है, तो इनको प्रॉफिट कब होगा? अब ये जो एफ आईज हैं, ऑपरेटर्स हैं, इन्होंने बाई किया है प्रॉफिट करने के लिए, लॉस करने के लिए तो नहीं किया है। तो प्रॉफिट कब होगा? जब निफ्टी बैंक निफ्टी बढ़ेगा तभी ना इनका फ्यूचर्स बढ़ेगा, तो इनको प्रॉफिट होगा। तो आप कहोगे कि भाई ये तो बढ़ेगा तो इनको प्रॉफिट होगा, लेकिन इंडेक्स के ऑप्शंस में इन्होंने तो सेल किया है तो ये बढ़ेगा तो यहाँ पे लॉस होगा। तो मैं कहूँगा नहीं सर। क्यों? क्योंकि देखो फ्यूचर्स में तो आप डायरेक्ट फ्यूचर्स खरीद लिए, बढ़ेगा तो क्लियर पता है कि आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन ऑप्शंस में क्या होता है कि कॉल और पुट दोनों होता है। अब ये जो एफ आईज हैं, ऑपरेटर्स जो हैं, इन्होंने कॉल और पुट दोनों को सेल किया है, ठीक है, दोनों को सेल किया है। ये ओवरऑल डेटा है, यहाँ पे सिर्फ कॉल या पुट का डेटा नहीं है, दोनों मिला के है ओवरऑल डेटा। अब देखो मार्केट जब बढ़ेगा तो इनको फ्यूचर्स में तो प्रॉफिट होगा ही होगा। वहीं पे अगर इन्होंने कॉल लिया होगा, कॉल बेचा होगा और पुट बेचा होगा, तो पुट में इनको प्रॉफिट होगा, कॉल में इनको लॉस होगा। अब यहाँ पे क्या होगा, फ्यूचर्स में भी प्रॉफिट और पुट में भी प्रॉफिट, सिर्फ कॉल में होगा लॉस। तो ये यहाँ पे इनका जो है प्रॉफिट ओवरऑल एवरेज में प्रॉफिट में ही रहेंगे, ओके। उसके बाद देखिए अगला जो है स्टॉक फ्यूचर्स और स्टॉक ऑप्शंस। स्टॉक फ्यूचर्स में इन्होंने दस सौ सैंतीस करोड़ का बाई किया है। तो स्टॉक फ्यूचर का मतलब ऑलरेडी आपको पता है कोई पर्टिकुलर स्टॉक्स में, मान लो इन्होंने रिलायंस में क्या किया है, रिलायंस के फ्यूचर्स को बाई किया। अब कल के दिन रिलायंस अगर ऊपर जाता है तो इनका फ्यूचर्स में क्या होगा, प्रॉफिट होगा।
ठीक है, वहीं देखोगे स्टॉक के ऑप्शंस में इन्होंने 246 करोड़ का सेल किया है। तो यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है, जिस पर्टिकुलर स्टॉक का इन्होंने फ्यूचर्स को बाई किया है ना, उसी पर्टिकुलर स्टॉक के ऑप्शंस में इन्होंने सेल कर दिया है। ठीक है, क्यों किया? क्योंकि देखो मार्केट तो ऊपर जाएगा, इनको पता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मार्केट ऊपर जा रहा है तो जो इन्होंने स्टॉक खरीदा है वो कल ऊपर जाए। हो सकता है कोई बल्क डील हो जाए, कोई ऐसी न्यूज़ आ जाए जो वहाँ से लोग कैश वाले शेयर्स भागने लगेंगे, तो मार्केट न्यूज़ नीचे आएगा। तो उस एवज में इनका क्या होगा, स्टॉक का फ्यूचर्स में जो उन्होंने बाय किया था उनको लॉस होने लगेगा। लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या किया है, स्टॉक के ऑप्शंस को सेल किया है, इसमें कॉल और पुट दोनों होगा। ठीक है, इस एवज में क्या होगा कि इनको पुट में तो फायदा होगा और इंडेक्स फ्यूचर्स में इनको लॉस होगा, और इनमें कॉल जो उन्होंने सेल किया होगा उसमें लॉस होगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि इनका जो है लॉस यहाँ पर मिनिमाइज हो जाएगा। ठीक है, इस एवज में इनका ज़्यादा लॉस नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि एफ आईज कभी लॉस नहीं करते, डी आईज कभी लॉस नहीं करते, ऑपरेटर्स कभी लॉस नहीं करते, लॉस होता है लेकिन उनका मिनिमाइज होकर लॉस होता है। ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट को हमें समझना है कि उन्होंने किस तरह से बाई किया है, किसमें ज़्यादा। अगर उन्होंने यहाँ स्टॉक फ्यूचर्स को मान लो सेल किया हुआ होता ज़्यादातर और इस स्टॉक ऑप्शंस में उन्होंने बाई किया होता और सेलिंग से ज़्यादा प्राइस इनका बाई का होता, तब मार्केट में क्या होता कि मार्केट में ये गिरने वाला चांसेस रहता। क्यों? ऑप्शंस में कॉल और पुट दोनों है और यहाँ पे फ्यूचर्स में उन्होंने सेल किया, यानी कि इनको लग रहा है कि इस स्टॉक का फ्यूचर, ये स्टॉक जो है प्राइस इसका डाउन होगा, तो इनको जो फ्यूचर्स में इन्होंने सेल किया उसमें प्रॉफिट होगा। और यहाँ पे स्टॉक का जो ऑप्शंस है, स्टॉक के ऑप्शंस में इन्होंने क्या किया, कॉल और पुट दोनों को सेल किए हुए है, तो मार्केट गिरेगा तो क्या होगा, पुट में इनको लॉस होगा, कॉल में इनको प्रॉफिट होगा, तो ओवरऑल इनको क्या होगा, प्रॉफिट में ही रहेंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपको समझ में अभी भी नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, इस पर और भी वीडियोस आएगी। तो इस वीडियो को यहाँ तक अगर आपने देखा है तो उम्मीद है आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा, समझा होगा, डाटा को कैसे एनालाइज करना है, किस तरह के व्यू को आपको समझना है, एफ आईज के दिमाग में क्या चल रहा है, इनको आप अच्छे से समझ सकते हो। अगर नहीं समझ सकते हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी और भी वीडियोज़ आएगी, उसके माध्यम से मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा।